हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल RACHNA STUDY POINT पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लाए हैं जीएस से संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि आपकी आगामी परीक्षाओं के लिए हेल्पफुल और इम्पोर्टेंट रहेगी। तो दोस्तों शुरू करते हैं आज की वीडियो। आपका आज का पहला प्रश्न है, नालंदा विश्वविद्यालय का पूर्ण रूप से विनाश कब हुआ? नालंदा विश्वविद्यालय का पूर्ण रूप से विनाश हुआ था दोस्तों ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी में। ग्यारह सौ तिरानवे ईस्वी में दोस्तों आपके बख्तियार खिलजी ने, जो कि आपका मोहम्मद गौरी का सेनापति था, उसने नालंदा विश्वविद्यालय का विनाश किया था। नालंदा विश्वविद्यालय की बात करें तो दोस्तों इसकी स्थापना की थी गुप्त वंश के राजा कुमार गुप्त ने 450 ईस्वी में। 450 ईस्वी में कुमार गुप्त के द्वारा नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना की गई थी। और जो आपका नालंदा विश्वविद्यालय है यह वर्तमान में आपके बिहार राज्य में स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सांची का स्तूप किस काल में बना था? सांची का स्तूप बना दोस्तों आपके मौर्य काल में। जो आपका सांची का स्तूप है ये स्थित है दोस्तों आपका मध्य प्रदेश में, और इसे जो बनाया था वो बनाया था दोस्तों आपके अशोक ने। सांची के स्तूप की बात करें तो दोस्तों इसे आपका यूनेस्को द्वारा विश्व धरोहर भी घोषित किया गया है। यूनेस्को द्वारा इसे उन्नीस सौ उनानबे में आपका विश्व धरोहर घोषित किया गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन ऋग्वेद का उपवेद है? ऋग्वेद का उपवेद होता है दोस्तों आयुर्वेद। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। हमारे कुल चार वेद हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। ऋग्वेद का उपवेद होता है आपका आयुर्वेद, यजुर्वेद का होता है धनुर्वेद और सामवेद का होता है गंधर्ववेद और आखिरी अथर्ववेद का होता है स्थापत्य वेद। ठीक है, ये चारों आपने बिल्कुल याद रखने हैं। क्वेश्चन है, बुद्ध की मृत्यु निम्नलिखित में से किस राजा के शासनकाल में हुई थी? बुद्ध की मृत्यु हुई थी दोस्तों अजातशत्रु के शासनकाल में, जो कि आपका हर्यक वंश का राजा था। ठीक है, और ये था आपका बिंबिसार का पुत्र। बिंबिसार का पुत्र था आपका अजातशत्रु, जो कि आपका किससे संबंधित था? हर्यक वंश से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा स्तंभ शिलालेख लोगों के कल्याण की बात करता है? जो आपका आपका अशोक का छठा स्तंभ शिलालेख है वो आपके लोगों के कल्याण की बात करता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोयला उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? कोयला उत्पादन में भारत का विश्व में है तीसरा स्थान। पहले स्थान है दोस्तों आपका चीन का, दूसरे स्थान पे है आपका संयुक्त राज्य अमेरिका और तीसरे स्थान पे है आपका भारत। तीनों आपने बिल्कुल याद रखने हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, राज्यसभा का पदेन सभापति कौन होता है? राज्यसभा का पदेन सभापति होता है उपराष्ट्रपति और वर्तमान में हमारे उपराष्ट्रपति हैं श्री जगदीप धनखड़। ठीक है। नेक्स्ट है, कलिंग युद्ध के बाद अशोक ने किस बौद्ध भिक्षु से बौद्ध धर्म की दीक्षा ली थी? कलिंग युद्ध के बाद अशोक ने ली थी उपगुप्त से बौद्ध धर्म की दीक्षा। तो ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सुदर्शन झील का जीर्णोद्धार किसके द्वारा किया गया था? जीर्णोद्धार किया गया था दोस्तों रुद्रदामन के द्वारा। सुदर्शन झील की बात करें तो दोस्तों रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख के अनुसार जो आपका चंद्रगुप्त मौर्य था, इसका एक सेनापति था पुष्यगुप्त, जिसके द्वारा कि आपका सुदर्शन झील का निर्माण किया गया था। और इसका जो जीर्णोद्धार किया गया वो किया गया था दोस्तों आपके रुद्रदामन के द्वारा। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गांधार एवं मथुरा शैली का विकास किसके शासनकाल में सर्वाधिक हुआ? गांधार एवं मथुरा शैली का विकास हुआ था दोस्तों सर्वाधिक कनिष्क के शासनकाल में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, स्वराज दल की स्थापना किसने की? स्वराज दल की स्थापना की थी चितरंजन दास एवं मोतीलाल नेहरू ने। चित्र एक जनवरी कब की थी? एक जनवरी 1923 को स्वराज दल की स्थापना की गई थी। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, भारत रत्न से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला कौन थी? भारत रत्न से सम्मानित प्रथम भारतीय महिला थी इंदिरा गांधी और इंदिरा गांधी को भारत रत्न से 1972 में सम्मानित किया गया था। भारत रत्न की बात करें तो दोस्तों इसे देने की शुरुआत हुई थी 2 जनवरी उन्नीस सौ चौवन को और उस समय भारत रत्न दिया गया था आपका तत्कालीन राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को तथा भारत के पहले गवर्नर जनरल चक्रवर्ती राजगोपालाचारी को और पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन को और वैज्ञानिक डॉक्टर चंद्रशेखर वेंकट रमन को उन्नीस सौ चौवन में भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व कौन सा है? भारत का प्रथम बायोस्फीयर रिजर्व है दोस्तों नीलगिरी। नीलगिरी की बात करें तो इसकी स्थापना हुई थी 1986 में और इसे यूनेस्को द्वारा 2012 में अपनी विश्व धरोहर में शामिल किया गया। ये भी आपने बिल्कुल याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सुशासन दिवस किसके जन्म दिवस के अवसर पर मनाया जाता है? भारत में सुशासन दिवस मनाया जाता है दोस्तों अटल बिहारी वाजपेयी के जन्म दिवस के अवसर पर और सुशासन दिवस मनाया जाता है हर वर्ष 25 दिसंबर को। ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की स्थलबद्ध झील कौन सी है? भारत की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है सांबर झील, जो कि आपकी है राजस्थान में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का सबसे बड़ा पशु मेला कहाँ लगता है? सबसे बड़ा पशु मेला लगता है भारत का सोनपुर बिहार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाबर ने किस भाषा में अपनी आत्मकथा तुजुक ए बाबरी की रचना की? तुजुक ए बाबरी है बाबर की आत्मकथा और इसकी जो रचना की गई है बाबर के द्वारा तुर्की भाषा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शेर शाह का मकबरा कहाँ स्थित है? शेर शाह का मकबरा स्थित है दोस्तों सासाराम में, और सासाराम स्थित है आपका बिहार में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित सत्याग्रहों में से किसका नेतृत्व महात्मा गांधी ने नहीं किया था? जो आपका बारदोली सत्याग्रह था इसका नेतृत्व किया गया था सरदार पटेल के द्वारा। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। तो दोस्तों ये थी आपकी आज की इंपॉर्टेंट वीडियो। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो एक लाइक कर देना, चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर देना। Okay, thank you.